How to delete Paytm account permanently in 2020 आज की वीडियो में इस मैथड को किस तरीके से अपलाई करना है अपने Paytm में यही में आपको बताने वाला हो Well, यहाँ पर year by year Paytm को डिलीट करने का जो प्रोसेस है वो चेंज होते जाता है 2020 में Paytm के अकाउंट को किस तरीके से डिलीट करना है Well, to be honest, यहाँ पर जिस तरीके से Paytm में अकाउंट क्रियेट करना easy है उससे कई ज़्यादा hard है यहाँ पर अपने Paytm अकाउंट को डिलीट करना I mean to say, यहाँ पर Paytm अकाउंट में जो अकाउंट है वो instantly create हो जाता है लेकिन जब बात आती है अकाउंट को डिलीट करने की तो यहाँ पर अकाउंट डिलीट करना instant process नहीं है Yes, तो यहाँ पर almost अगर मैं मेरे experience के base पर कहो तो यहाँ पर मुझे almost 2 weeks का time लग गया था यानिके almost 15 days लग गया था मेरे Paytm अकाउंट को डिलीट करने के लिए है लेकिन एक बात यहाँ पर मैं आपको clearly mention करना चाहता हूँ अगर एक बार आप अपने Paytm अकाउंट को डिलीट करने से पहले एक हफते तक का time ले लिए जाए because अगर एक बार आपका Paytm अकाउंट डिलीट हो गया तो फिर आप उसको easily recover नहीं कर पाएंगे because recover करना it's next to impossible और आपने जो mobile number का use करके Paytm के अकाउंट को create किया था तो उसी mobile number का use करके आप second Paytm अकाउंट create नहीं कर पाएंगे तो ये बात भी आप एकदम ध्यान से अपने दिमाग में बैठा लीजिए कई सारे से Paytm विजस को ऐसा लगता होगा कि हम पहला आकाउंट close कर देंगे तो second आकाउंट create करने के टाइम पे हम same mobile number का use करेंगे लेकिन ऐसा बिल्कुल भी possible day है तो लेकिन अगर आपने still decide कर लिया है कि आपके Paytm के आकाउंट को आपको delete करना है so for the sake of the video let me continue with this तो इसके लिए आपको आपने Paytm आकाउंट के application को open करना है उसके बाद आपको down site में 24 by 7 वाले option पर click कर देना है click करने के बाद आपको ये directly next page पर redirect कर देगा इसके बाद यहाँ पर आपको category वाले option पर click करना है click करने के बाद scroll down करना है और यहाँ पर आपको एक option find करना है वो है profile setting का उस पर click करना है click करने के बाद यहाँ पर आपको एक और option मिलेगा I want to close and delete my account डिरेक्ली आपको इस वाले option पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको पूरी की पूरी detail में information बताएगे यह साथ में eligibility criteria बताएगे जिससे कि आप अपने paytium के account को delete कर सकते हैं तो यहाँ पर कुछ eligibility है वो आपको apply करना है अपने paytium में अगर आप अपने paytium के account को delete करना चाहते हैं तो यहाँ पर आपका time consume ना हो तो मैं आपको यहाँ पर explain करके बता देता हूँ first of all जो आपको यहाँ पर first number पर option दिया यो paytium wallet balance should be less than 1 rupees यानि कि जो आपका paytium wallet में जो balance होता है वो 0 rupees होना चाहिए second जो paytium का saving account और fix deposit account होता है जो हम paytium में create करते हैं उसका भी balance यहाँ पर पूरा 0 होना चाहिए third जो आपका paytium का जो balance है एक wallet balance अलग होता है और paytium का account balance अलग होता है तो वो भी आपका पूरी तरीकी से 0 होना चाहिए उसके बाद जो fourth option है यह paytium का जो gold balance होता है जो हम gold purchase करते हैं paytium में online पे तो वो भी आपका पूरा 0 होना चाहिए जो fifth option है paytium का जो post paid due bills है अगर आपका paytium का जो post paid bill होता है अमारा जो हम use करते है paytium का as a credit के base पर वो भी पूरा 0 होना चाहिए और last में जो option है वो है paytium games का balance याने कि जो हम paytium में जब game खेलते हैं तो हमें कुछ coin मिलता है तो वो coin भी पूरी तरीके से यहाँ पे 0 होना चाहिए तो यह सारे eligibility criteria आपके paytium में apply होना चाहिए अगर आप अपने paytium को delete करना चाहते है तो इसके बात यहाँ पर यह पूरा description बताया गया है आप इसको इबर read कर लो उसके बात यह है हमारा main process यहाँ पर आपको point wise बताया गया कि किस तरह के से आपको paytium के account को delete करना है तो यह भी आपका time यहाँ पर consume ना हो इसलिए में explain कर देता हो यहाँ पर first of festival क्या होता है आपको जब आप अपने paytium के settings पर जाएंगे तो downside में आपको यहाँ पर blue clear में लिखा होगा message us का option जाए कि अगर आप मेरे downside में आप देखेंगे तो आपको downside में message us का option देखीगा उस पर आ पर पर पेटिम के पास चाहेगा दिन इसके बाद पेटिम के टीम आपको call करेगी या पेटिम की टीम आपको call करेगे आप से reason पुछेगे कि आप अपने account को क्योग करना चाहते है तो आपको कोई भी random सा reason नहीं दना है जो exactly actual reason है वही आपको अपने paytium के team को बताना है दिन इसके बाद आपका जो paytium के team है आपके account को verify करेगे verify करने के बाद वो next 15 days का time मंगती है 15 days के within 15 days के अंदर अंदर वो आपके registered mobile number पर एक link आपको बेजेगी उस link पे आपको click करना है और click करने के बाद आपका paytium का account पूरी तरीके से delete हो जाएगा वो भी instantly yes बस इतना साही process आपको करना है इसके बाद आपका जो account ही वह permanently delete होगा तो जैसे आप down side में messages वाले option पर click करेंगे आप वो directly आपको इस page पर redirect करेगा तो आपको mobile number type करना है जो आपने registration के time पर use किया था उसके बाद आपको अपना KYC यहाँ पर उसका photo copy आपको upload करना है as a id proof के base पर आपको pen card पर आपको अपने तो वटर आइडी आपर upload करना है उसके बाद यहाँ पर आपको downside में account ही डीटेल का option दिया अगर आपके PayTerm wallet में या पे टीम account में कोई balance है तो यहाँ पर आपको bank account डीटेल यहाँ पर upload करना है उसके बाद उसी bank account डीटेल में आपको जो balance है वो transfer करना है इ इसके भाद आगर आपको कोई भी zero balance है तो आपको इस process को skip करने के बाद आपको डायरेकली यहापे scroll डाउन करना है skip करने के बाद आपको यहापे जहाँ जहाँ मैंने check mark हिया है उसे आपको भी same as यही check mark कर देना है और इसके बाद यह optional है अगर आपको यह पर type करना था आप type कर सकते हैं otherwise आप इसको skip कर सकते हैं और डारेक्ली आप submit details वाले option पर click कर देना है जैसे आप submit details वाले option पर click करेंगे आपका यह request है यह पेटेम के team के पाश आएगा देने इसके बाद पेटेम के team आपको call करेगे address के अंदर अंदर आपके registered mobile number पर आपको एक message आएगा उस message में एक link आएगा उस link पर आपको click करना है click करने के बाद आपका ptm का account permanently वो भी instantly वहाँ से delete हो जाएगा जैसे कि मैंने आपको starting में बताया लेकिन मैं फिर से आपको यहाँ पर बताना चाहतू कि अगर आपने जो registered mobile number का use करके जो आपने account create किया था और जिस ptm account को आप delete करेंगे same वही mobile number का use करके आप second ptm account यहाँ पर create रही कर पाएंगे जो एक बार आपने ptm account को delete कर दिया तो यह बात आपको यहाँ पर ध्यान रखना है और अगर आप चाहते हैं कि मैं इसका step by step पूरा detail में वीडियो बनाओ exactly track record करके मैं आपको detail बताओ तो प्लीज आप मुझे comment में बताईए because यह जो process है यह instantly नहीं होता है almost मुझे यहाँ पर two week अपना देना पड़ेगा एक वीडियो को cover करने के लिए तो अगर मुझे ज्यादा comment आएंगे ज्यादा request आएंगे तो ही मैं इस topic को फिर से cover कर होंगा बट इसके लिए फ्लीज एक बार आप मुझे comment में बताईए तो ही मुझे पता चलिगा कि इसके आपर मुझे topic cover करना है या नई otherwise यहाँ पर मेरे time consume होगा तो बस इतना से process है इसी तरीके से आप इस method को apply करके आप अपने ptm के account को permanently यहाँस पे delete कर सकते है this will help you in 2020 and in feature as well I hope you like this information thanks for watching have a good day